अगर आपके पास इस टाइप का पूराना टायर है तो आप इसको भूल कर भी मत रेकना है यह आपके 1000 रुपे बचा सकता है तो इस वीडियो को लाज तक जरूर देखना मेरे पास बाइक का पूराना टायर पड़ा हुआ है इस टाइप का चोड़ा टायर नहीं है तो आप का इसका साइज 20 इंटू 20 इंच है जिसके अंदर से 18 इंच का मिया पर एक गोला निकाल लेंगे तो फाइली यहां पर हमारा पीस कट हो चुगा है तो यहां पर इस टायर के अंदर इसको इस टाप से लगा देंगे और यहां पर परफेक्ट लिए फिट हो रहा है अब यहां पर दो होल और कट करेंगे जो कि 6 इंच के होने वाले है वीडियो में आगे बंड़े से पहले आप सभी को बताना चाहता हूं कि जब भी हम लकडी की या फिर प्लास्टिक की या फिर किसी भी चीच की गिसाई कटिंग वटिंग कुछ भी करता है तो काफी जादा उड़ती है वो सारी डश्ट हमारे केमरे के अंदर कंप्यूटर कंदर मशनिस के अंदर चली जाता है जो काफी जाजा दिक्कत देती है इसी प्रोप्लम से बचने के लिए हमने आपन नया प्रोड़क्ट मंगवाया यह अगार कंपनी का प्रीमो बेकलेस वेक्यूम क्लीनर यह नॉर्मल वेक्यूम क्लीनर नहीं है इसके अंदर कूबिया बर-बर के दी गई है इसके अंदर पीछी की साड़ में दो बड़े वील्स दिये गए है फ्रण्ट में एक यहाँ पर 360 डिगरी गुमने वाला वील्स मिल जाता है पावर केबल की बात कर लिजा तो बहुत ज क्योंकि फ्लोर काफी अची से क्लीन कर देता है अगर आपके फ्लोर पर मेट लगी हुई तो यहाँ पर इस ट्रिगर को इस ताप से दबा दीजे यहाँ पर ब्रश निकलाएगा एक ट्यूब मिल जाती है आप इसकी साइच को कम जादा कर सकते हो एक मल्टी परपस ब्रश एक क्रेविस नुजल और इस पाइप भी मिल जाता है जूस करना काफी सिंपल इसको इसका पाउर का एक्सपरिमेंट करके दिखाता हूं जैसे हम इसको चालू करेंगे उसके बाद इसका पाउर देगने इसके अंदर 1400 वाट के पाउर पूल मोटर दी गई है जो की 24 KPA की सक इसके अंदर आपको साइकलोन फीचर दिया गया है जब भी डश्ट इसके अंदर जाती है तो गोल गुल गुंगती हो और हमारे जो हीपा फिल्टर रहे उसको जाम नहीं करती है 1.5 लीटर का डश्ट कंटीनर मिल जाता है जिसके पीचिक जाएड में हीपा फिल्टर लगा आप इजी ली ब्रस के दुवारा क्लीन कर सकते हो इस मसीन को पर्चेस करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है वहां से आप इसको पर इसके अंदर अब मेरे पास यहां पर एक लेमिनेटर है जो इसके ओपर हम लगाने वाले हमार यहां इसको आपर क्या बोलते हैं मुझे कमेंट करके जुरू बताना मैं आपर फेल्कॉल इस्प्रे का यूज़ करने वाला हूं इसके अंदर अब इसको उल्टा करके थोड़ा वेट रख देंगे इसको पर ताकि यहां पर यह जो लेमिनेशन है इसका अच्छे से चिपक जाए आपको लग रहा हुए सारा पानी कहा सा रहा है कहां से टपक रहा है तो यह पानी टपक नहीं रहा है वाईयो यह जो है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नहीं तो फटाफ़ से कर लेना और फेजू पेट पर देख रहो तो पेच को फोलो जरू कर लेना भाईू तो यार मेहनत देख सकता है कितनी जादा करनी पड़ती है अच्छी तरह के से हो चुके है और यहां पर माइका भी अच् के साथ में लगाना होगा और यह रहा हमारा एंप्लिफायर बहुत यह त्पीकर के लिए आप इस टाप से कनेक्शन दिये गए बारा से चोईस वोल्ट तक का इसको पावर सप्लाइ चाहिए गर आप चोईस वोल्ट का दो गए तो काफी शांदार सा इसके अंदर आउटको जरू मंध्र है अब यहां पर दोनों इस प्रिकर पोंगों है इनको यहां पर लगा देंगे इन दोनों ओल के अं वोड लग चुका है अब यहां पर इन दोनो इस पीकर के इस बोड से कनेक्शन कर लेते कनेक्शन काफी सी पल सा यहां पर पीजी कि साट्रीके के जाए में § 100 करेंगे और से लगा देंगे के इस टाप से यहां पर इसका अंदर है अचारिके दिर आ तरिodel से बेगे यहां पर पावर सप्लाई के लिए एक्स्ट सिक कर लिए है यह पर प्राव सप्लाइ के लिए में ढि रखा दिया है यहां पर स्कारी को लगा क है न Ồंज भी लगा आपने बॉर्ड को कस दिया और यहां पर देखिए तो चार उतर अपसम ने कस दिया ताकि मजबूती बनी रहे इसके अंदर तो आप यहां पर पीछे से इसको पेक करना होगा इसलिए यहां पर मैंने आल्रेडी एक इस टाप का गोल पीस कट कर लिया है प्लाइवूड का इस तो यहां पर इस टाप से लगा देंगे इस ग्रूपे दुआ रहा तेकिन उससे पहले यहां पर जो एक्टिस्टि कनेक्टर उसके लिए मार्किंग लेना होगा कट करना होगा और यहां पर जिपता ना होगा ताकि बैटरी को कोनेट कर सके जो आख पर इसको लगा दिया है काफी अच्छे से लग चुका जब यहां पर इसको यहां पर इस पर इस लगाएंगे लेकिन उससे पहले काम और करना होगा यहां पर यह बड़ा सा होल करना होगा थो फटापट से होल कर ले था पयाल पर आपर हो जुगा है अब यहां पर यहां पर यहां पर शुचछतव कक्या उल्का दोख धने मंदो ग्रिल का का यूज करने वाला हूं यहां पर ग्रिल्स सबाएगे ने बनाई है और यह मारकाड में मिल जाते में है चाहिए थी इसलिए मैंने आपा इनको 3D printed किया है इसको चिपकाने के लिए super glue का यूज करूंगा मैं लेकिन ध्यान रखना होगा कि पर्दों के अंदर ना चला जाए इस पिगर खराब हो जकते है तो फाइल हमारा speaker बनके तयार हो चुका है जूकि टायर के अंदर बनके तयार हुआ है और गाइस इसका लुक देखो आप लुक केसा लग रहा है आप कमेंट करके बताओ लुक केसा लग रहा है अब यहां पर इसको चालू करने के लिए मैं ज्यादा कुछ भी नी चाहिए यहां पर मेरे पास एक ब्रोन की बैटरी है जो की 14 वोल्ट की है और यहां पर 12 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट तक आप कुछ भी दे सकते हो इसको और यहां पर इसको नीचे की साइड में रख देंगे और इसको आप कहीं भी लेजा सकते हो मालीज आप कहीं पिकनिक कर ने आ रहा है तो काफी आराम से चलेगा और काफी तेज साउंड इसका अब इसको चालू कर कर देखें मैंने मुबाईल से इसको अनेट कर लिया, Bluetooth से हो जाता ही है अब इसके अंदर कुछ बजा कर देखते हैं तो अभी में क्या है कि इसके अंदर गाने जो है जादा नहीं बजाओंगा क्योंकि गाने से कोपिरेट आ जाएगा तो हम यहां पर क्या करेंगे कि अगर आपको गाना सुनना है तो हमारे इंस्टाकराम आइडी जो है उस पर जाकर देख लेना आप अब इसका साउंड मेंने बिल्कुल कम कर रहा हूं ताकि आपको समझे में आया कि कितना साउंड आ रहा है ठीके मैं यहां पर साउंड इसका बढ़ाता हूं कर दो इसका आवाज इतना ज्यादा खतमना कि मतलब आसपास के एरिया में ऐसा लगता जैसे कि डीजे बज़ रहा है यहां पर दो बड़ी साइज की स्पीकर यूज़ करें और यहां पर इसको पावर मिल रही बस इस बैटरी से मिल रही है तो आप कहीं जैसे माली जे पाटी वाट दे सकते हो और किसी चीज से पावर दे सकते हो ठीक है तो यहां पर इसको हम चला सकते हैं कि अब गाना चेंज करते हैं इसके अंदर गाना लगा के देखेंगे एक बार अब यहां पर तोड़ा गाना लगा कर देखने वाले हम राजस्तान जालावार से तो जालावार यह गाना लगा कर देखेंगे कि इतना में रखेंगे कोपी रड़ा सकता है तो एक पी च elle डंना नहीं तो इतना सा हेंग अगर आ bumps इृत पूरा गान सुना है तो इन्रे करा माईड़ पर महां पर मैं बहुत सारे अप दिखांए रह दूогодिग इस इंदर काफी मजागा बैसे डांस करना नहीं आता है बस थोड़ा बहुत ऐसे इंज्योय कर लेते हैं